Manipur गोधरा सेकंड है।
अगर प्रधानमंत्री चाहते तो पहले इस घटना को रोक सकते थे, जो हालात आज Manipur के हैं उसको पहले रोक सकते थे।
शर्म से सर झुक जाता है, रोना आता है,
अगर नरेंद्र MODI दोबारा आते हैं तो ये देश बर्बादी की ओर तरफ चला जाएगा।
शर्म आनी चाहिए ऐसे प्रधानमंत्री को। वर्ल्ड के सबसे झूठे और पाखंडी प्रधानमंत्री हैं आप। ये दस परसेंट का विकास और नब्बे परसेंट लोगों का सत्यानाश करने वाली सरकार है।
MODI व उनके समर्थक जितने भी हैं वो सब लोग झूठ बोल रहे हैं, देश के लोगों को बरगलाने का काम कर रहे हैं।
आर एस एस को संविधान कभी हजम हुआ ही नहीं।
नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. Manipur में जो कुछ भी हुआ उसको लेकर पूरे देश में आक्रोश है और आए दिन JANTAR MANTAR पर हर रोज एक धरना प्रदर्शन होता है और आज एक धरना प्रदर्शन हो रहा है जो कि भीम आर्मी स्टूडेंट फेडरेशन के द्वारा किया जा रहा है। यहाँ मौजूद लोगों से हम बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। इन्होंने पोस्टर ले रखे हैं, Manipur में हिंसा जो है उसको बंद करने की जो मांग है वो उठाई जा रही है लगातार। प्रधानमंत्री से, गृह मंत्री से ये लगातार मांगे उठाई जा रही है। इनसे बात करेंगे, क्या कुछ कहना चाहेंगे आप?
देखिए, जिस तरह पिछले ढाई ढाई महीना हो गया है Manipur को जलते हुए, और सरकार है कि एक लफ्ज उसके खिलाफ बोलना नहीं चाहती सरकार की। इसका मतलब इससे ये सिद्ध होता है, जिस तरह से सरकार की खामोशी है कि सरकार जो है जो वहाँ हो रहा है उससे सहमत है। ये सरकार की जो है मिली भगत है, मिली भगत है और उसकी जो है चाहत है जिसको उनके लोग पूरा कर रहे हैं। और ये जो हो रहा है देश के लिए हानिकारक है, ये बहन बेटियों के लिए हानिकारक है। जिस तरह से आपने देखा अभी हाल ही के दिनों में आदिवासी समाज की बहन बेटियों को वहाँ नग्न अवस्था करके, बलात्कार करके नग्न अवस्था में घुमाया गया। ये देश के भारतीय संविधान व इस देश के लिए सबसे बड़ा विना विनाश की तरफ ले जाते हुए एक जो है आपको झांकी दिखती है, जिससे ये पूर्ण स्पष्ट होता है कि आने वाला समय बहुत विनाशकारी है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि एक एक को चुन चुन कर सजा दी जाएगी, कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
प्रधानमंत्री पिछले ढाई महीने से तिहत्तर दिन, आज तिहत्तरवां दिन है लगातार जो हिंसा Manipur की हिंसा हो रही है, प्रधानमंत्री चुप थे और आज वो ये कह रहे हैं कि एक एक को जो है चुन चुन के कड़ी सजा दी जाएगी। मगर मैं ये कहता हूं कि अभी चंद्रशेखर जी पे हमला हुआ और उनको जो है चुन चुन के जो है सजा देने की बात कही गई, उस पर भी कोई कार्रवाई अभी तक नहीं हुई है। दोषियों को बचाने का काम किया जा रहा है। इसी प्रकार से हम लोगों को और कोई उम्मीद नहीं है प्रधानमंत्री के वक्तव्य से, जो प्रधानमंत्री जी कह रहे हैं कि को चुन चुन के सजा दी जाएगी। अगर प्रधानमंत्री चाहते तो पहले इस घटना को रोक सकते थे, जो हालात आज Manipur के हैं उसको पहले रोक सकते थे। प्रधानमंत्री के हाथ में सब कुछ है, पर उस उस नाकाम उस नाकारा सी एम को सी एम को जो है वहां से हटा सकते थे और हटा के किसी,
कहा जाता है कि देश सबसे सुरक्षित हाथों में है।
या आप मुझसे अच्छी तरह जानते हो, आप रोज JANTAR MANTAR और देश भर की घटनाओं को जो है बारे में जानते हो, किस किस तरह की घटनाएं पूरे देश भर में हो रही है, उस तमाम सारी चीज़ों को जानते हो। उससे ये सिद्ध होता है कि देश कितने सुरक्षित हाथों में है। इसी इसी सुरक्षित हाथों में हाथरस हुआ, इसी सुरक्षित हाथों में देश की राजधानी दिल्ली में कंझावला का कांड हुआ, इसी सुरक्षित हाथों में जो है आ, अभी जो उस बहन को साक्षी के साथ अन्याय जो दुष्कर्म हुआ, इसी सुरक्षित हाथों में हुआ। इसी सुरक्षित हाथों में चवालीस देश के जवान शहीद हुए। इसी सुरक्षित हाथों में इंडियन ऑयल बिका, बी एच एल बिका, रेलवे बिक रहा, ADANI बिक रहा, वो पोर्ट्स बिक रहे हैं, तमाम जितने भी सारे संस्थान हैं वो बिक रहे हैं। ऐसे सुरक्षित हाथों में देश को नहीं होना चाहिए। देश के नौजवानों को
तीसरी बार में MODI तीसरी बार में MODI गारंटी दे रहे हैं INDIA की इकोनॉमी बढ़ा देने की, सबसे बड़ी इकोनॉमी होगी।
अभी तक अभी तक तो गारंटी ये रही कि जो चार सौ का सिलेंडर था वो आज ग्यारह सौ रुपये का हो गया है। अभी तक गारंटी ये रही जो टमाटर, जो जो मूलभूत चीज़ें थी, जो सब्जियां थी, जो राशन था, वो वो डबल से ट्रिपल हो गए हैं, चौगुना रेट हो गए हैं। अभी तक उनकी उपलब्धियां ये थी कि इस देश के किसान की दुगनी आय होगी, मगर हम देख रहे हैं किसान आज भी फांसी लगा रहा है। देश की राजधानी को घेरे बैठा रहा, सात सौ सात सौ दिन से ज़्यादा, सात सौ किसानों से ज़्यादा शहीद हुए उसके अंदर। तो इन सभी बातों से ये स्पष्ट होता है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI व उनके समर्थक जितने भी हैं वो सब लोग झूठ बोल रहे हैं, देश के लोगों को बरगलाने का काम कर रहे हैं। हिंदू मुस्लिम में बांटना, इस देश को आरक्षण, देश का आरक्षण खत्म करना, भारतीय संविधान को खत्म करने की बात अपने दिलो दिमाग में पालना, ये उनकी उपलब्धियाँ हो सकती हैं, अन्यथा इसके अलावा कोई उपलब्धियाँ उनकी नहीं है।
मुस्लिम तो कह रहे हैं हमें MODI ही चाहिए।
ये शायद आपके कैमरे पे कहा हो, मैं तो पूरे देश में घूम रहा हूँ, लेके उत्तर प्रदेश से लेकर मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश से लेकर ना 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 जामा मस्जिद में सी एन आर सी भी घोटन वो हुआ था, आंदोलन हुआ था, जब पूरे देश, पूरा जामा मस्जिद से पूरे देश का मुसलमान ये खड़ा होकर कह रहा था कि इस तानाशाही सरकार को ख़त्म करना चाहिए, देश के अंदर जो है राष्ट्रपति शासन लागू होना चाहिए।
जामा मस्जिद जामा मस्जिद चले जाइए, सारे मुसलमान एक ही बात कहते हैं।
मगर इस तरीके की बात मैंने तो आज तक नहीं सुनी। हाँ, बात इस, ये ये सही है कि इस देश का कमजोर, शोषित, वंचित वर्ग के लोग कह रहे हैं कि इस देश में अगर नरेंद्र MODI दोबारा आते हैं तो ये देश बर्बादी की ओर तरफ चला जाएगा। जिन महापुरुषों ने इस देश के लिए त्याग बलिदान दिया, जिनके बच्चों ने इस देश के लिए क्रांति अपने अपने परिवार के लोगों को शहादत दी, ये देश अगर उन लोगों के हाथ में दोबारा आया, तीसरी बार आया, तो ये देश सच्चाई है कि देश बर्बादी की ओर जाएगा।
प्रधानमंत्री जो है गारंटी दे रहे हैं कि तीसरी बार सरकार बनी तो भारत सबसे बड़ी जी डी पी बन के आएगा, सबसे बड़ी इकोनॉमी होगी भारत की।
मैं प्रधानमंत्री की किसी गारंटी को मैं नहीं मानता। वर्ल्ड के सबसे झूठे और पाखंडी प्रधानमंत्री हैं, उनकी किसी बात पर विश्वास नहीं किया जा सकता। माननीय राष्ट्रपति जी से हमारी प्रार्थना है, Manipur की घटनाओं को देखते हुए और इस नौ साल की सरकारों के फैसलों को देखते हुए इस सरकार को बर्खास्त कर दें। आपसे गुजारिश है, आपके पास संवैधानिक पावर है।
MODI सबसे बड़े राष्ट्रभक्त हैं, कैसे बात कर रहे हैं आप?
जो लोग संविधान की शपथ लेकर के बैकडोर से मनुस्मृति लागू कर रहे हैं वो देशद्रोही हैं, देशभक्त नहीं है।
हाँ, पूरी दिक्कत मनुस्मृति से है।
मनुस्मृति को पच्चीस दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस को बाबा साहब ने जलाया था, उसका दाह संस्कार किया था।
हाँ,
वो मनुस्मृति शूद्रों को कोई अधिकार नहीं देती, इसलिए जलाया था।
हाँ,
और उन्हीं मनुवादियों ने नौ अगस्त दो हज़ार अठारह को JANTAR MANTAR पे संविधान को जलाया था।
हाँ,
ये आर एस एस और बी जे पी संविधान विरोधी हैं
हाँ,
और ये प्रधानमंत्री नहीं चुना हमने, ये परिधान मंत्री है। रोज छह बार कपड़े बदलने और मंदिरों में जो ना घंटी बजानी।
हाँ।
इसके अलावा बताओ मुझे नौ साल में क्या काम हुआ है, आप बताएं।
विकास हुआ है, नौ साल बेमिसाल गिना रहे हैं।
आपका आपका विकास हुआ है? पंद्रह लाख आ गए आपके खाते में।
देश का विकास हुआ है।
मैं कह रहा हूं देश का विकास लोगों के विकास से जुड़ा होता है।
हाँ,
आपका अगर विकास हुआ है तो मैं मान लूंगा देश का विकास हो गया। जब वो खुद कह रहे कि मैं नब्बे करोड़ लोगों को राशन दे रहा हूं, तो एडमिट कर रहे हैं ना कि नब्बे करोड़ लोग भुखमरी के कगार पर हैं। काय का विकास है? कहाँ विकास? जाति धर्म पे बांट के इस देश को बर्बाद किया जा रहा है। और ये बहुजन समाज नब्बे प्रतिशत से हम आह्वान करते हैं कि आप लोग जो ना सत्ता में आए, सत्ता ही वह चाबी है कि जो सारी समस्याओं का हल है। इसलिए हम भाई चंद्रशेखर के साथ जुड़े हैं। इक्कीस तारीख को देख लिया होगा नजारा, यहाँ आप होंगे इक्कीस तारीख को। एक आवाज दी थी भाई साहब ने, यहाँ तीन चार लाख लोग थे, यहाँ पैर रखने की जगह नहीं थी। इतने बुरे मौसम में, इतनी गर्मी के अंदर एक जुनून है भाई साहब का।
जनता कह रही है आएगा तो MODI ही।
जाएगा MODI ही, चौबीस में जाएगा। कैसे जाएगा बताऊं फार्मूला?
हाँ,
एक बी जे पी के खिलाफ पांच सौ तैतालीस सीटों पे इलेक्शन होता है, बी जे पी कैंडिडेट के खिलाफ एक साझा उम्मीदवार उतरे INDIA गठबंधन का, और INDIA INDIA गठबंधन भाई साहब को सम्मानित सीटें दें।
तो इनको पाँच सौ तैंतालीस में से खाली तैंतालीस पर ले आएंगे, बिलो फिफ्टी, ये फार्मूला है हमारा तो। और ये देश को बिकने से बचाओ, सारा देश बेच दिया अंबानी ADANI को। अट्ठाईस इनके मित्र
कौन है, किसके मुंह में
कितने करोड़ों करोड़ों का बैंकों से लोन लेकर के और बड़े आराम से जो ना विदेशों में चले गए, और चौकीदार सोते रहे, हमारे देश के चौकीदार सोते रहे।
अच्छा, यूसीसी पर क्या कहेंगे? यूसीसी बाबा साहब का सपना था।
उससे पहले संविधान की प्रस्तावना पढ़े आप, यूसीसी पे बाद में आए। क्या सामाजिक और आर्थिक गैर बराबरी दूर हो चुकी है देश से? सामाजिक और आर्थिक गैर बराबरी दूर होगी? अगर वो पहले वो दूर कर ले फिर यूसीसी पे बात करेंगे। अभी यूसीसी का समय नहीं आया है। ये दस परसेंट लोग शासन कर रहे हैं, नब्बे परसेंट का सत्यानाश कर रहे हैं। कहने को सबका साथ सबका विकास है, ये दस परसेंट का विकास और नब्बे परसेंट लोगों का सत्यानाश करने वाली सरकार है।
प्रधानमंत्री जो है विदेशी नीति को लेकर काफी उजग रहते हैं, कहते हैं कि विदेशी हटाओ स्वदेशी लाओ, इस पर क्या कहेंगे?
अभी फ्रांस के दौरे पर थे माननीय प्रधानमंत्री जी, सत्ताईस देशों ने इनके खिलाफ प्रस्ताव पास किया है कि भारत से लोकतंत्र खत्म हो चुका है, लोकतंत्र को बचाइए, संविधान को बचाइए।
हाँ,
और अट्ठाईस मई को आपने देख लिया किस तरह इस दिल्ली पुलिस के बूट बहनों की छातियों पर पड़े थे।
परमेश्वर कहते हैं ना,
शर्म से सर झुक जाता है, रोना आता है।
पढ़ाया जाता है ना, गॉड is one.
और ये बैठे हैं, राजस्थान का दौरा कर रहे हैं, बड़े बड़े तुर्रा बांध के, साफा अलग अलग तरह के।
कोई भी समुदाय, कोई भी परिवार, कोई भी देश
शर्म आनी चाहिए ऐसे प्रधानमंत्री को।
जब तक लोग आपके
जब पूरा Manipur चल रहा है, पूरा नॉर्थ ईस्ट चल रहा है,
नहीं है, जब न्याय ही नहीं,
फिर करेंगे नाटक करके।
मस्जिद, चर्च,
भाइयों बहनों, एक बार कौन रोड़े का तो नाटक करना आता है ना उनको, मुझे माफ कर दो। कहाँ कहाँ माफ करेगा ये देश? पचास दिन दे दो मुझे नोटबंदी में, फिर मुझे चौराहा बता देना। वो चौराहा पूछ रहे हैं देश की जनता, कब आओगे चौराहे पे? नोटबंदी में दो हजार का नोट बंद किया, शुरू किया था, अब उसको बंद कर रहे हैं। फैसला वो सही था या ये सही है? दोनों तो सही नहीं हो सकते। दो करोड़ रोजगार दूंगा हर साल, मिल गया रोजगार, किसानों की आय दुगनी, मार दिया है किसान, मजदूर, कर्मचारी वर्ग जो ना पूरा नब्बे प्रतिशत लोग लोगों का सत्यानाश कर दिया है।
विदेशों में तो डंका बजा रहे हैं।
हाँ, विदेशों में बता तो दिया ना, विदेशों में डंका। सत्ताईस देशों ने प्रस्ताव पास किया। अभी दो दिन पहले AMERICA ने एडवाइजरी जारी की है। ऑस्ट्रेलिया के दौरे पे थे जब वहाँ बीबीसी की जो ना पिक्चर ऑस्ट्रेलिया की PARLIAMENT में चलाई। ये Manipur गोधरा सेकंड है और चौबीस में कितना बड़ा Manipur रचेंगे ये। ये साजिश करता लोग हैं।
आर एस एस को संविधान कभी हजम हुआ ही नहीं। लोकतंत्र देश से खत्म हो चुका है, संविधान खतरे में है। कल ही जो ना PARLIAMENT में एक आर एस एस के बी जे पी के एक एम पी ने प्रस्ताव रखा है कि INDIA का वर्ड ही संविधान से हटा दिया जाए।
कब तक ये देखोगे?
आप इनकी सोच को समझिए, इनकी साजिश को समझिए। मैं प्रधानमंत्री के किसी वक्तव्य का समर्थन नहीं करता। नौ साल में जो काम किए हैं वो सब संविधान को बाईपास करके दस प्रतिशत लोगों के विकास के लिए काम किए हैं।
आपको बचाने के लिए कोई नहीं आएगा,
आपने सुना कैसे इन्होंने बताया Manipur के हालात बताएं और देश में बाकी जो हालात हैं उनके बारे में इन्होंने खुलकर बातें की। बाकी इस पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। कैमरामैन आशीष के साथ ब्यूटी गिरी, JANHit AWAZ.